जी हाँ, आपने बिल्कुल सही देखा। Japan, जिसे भारत में सबसे घनिष्ठ मित्र कहा जाता है, एक ऐसा देश जिसने कभी भारत का बुरा नहीं किया, हर मुश्किल घड़ी में साथ दिया और इतना ही नहीं, आने वाले समय में कहा जाता है कि Japan भारत का क्लोजेस्ट फ्रेंड और एलाई होगा, क्योंकि जैसे जैसे चीन का खतरा बढ़ता जाएगा वैसे वैसे Japan भारत क्लोज आते जाएंगे, क्योंकि दोनों देशों को चीन से खतरा है, इसीलिए दोनों और ज़्यादा क्लोज फ्रेंड होंगे। लेकिन उसी Japan ने आज भारत को 440 नहीं 880 वोल्ट का झटका दे डाला है। दरअसल सबसे पहले आप ये खबर देखिए, ये कल दोपहर निकलकर सामने आई थी, जिसमें कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया कि Japan भारत के खिलाफ सैंक्शंस की कार्रवाई कर सकता है, यानी कि भारत पर कठोर प्रतिबंध लगा सकता है Japan, और इसमें भारत की कई कंपनियों को टारगेट किया जाएगा। लेकिन उस समय मैंने इस खबर को अनसुना कर दिया, क्योंकि मुझे नहीं लगा कि Japan जैसा देश भारत के खिलाफ इस तरीके का एक्शन लेकर भारत के साथ संबंधों को खराब करने की कोशिश करेगा। लेकिन आप स्क्रीन पर ये दूसरी खबर देखिए, कुछ ही मिनटों पहले रिपोर्ट्स आ चुकी हैं कि Japan इस कार्रवाई को आगे बढ़ाने जा रहा है। लगभग कंफर्म हो चुका है कि भारत की कई कंपनियों को टारगेट करेगा Japan, उन पर सैंक्शंस लगाएगा, जिसके बाद भारत की वो कंपनियां Japan के अंदर किसी भी प्रकार का बिजनेस नहीं कर पाएंगी। साथ ही इन कंपनियों से जुड़े हुए जो लोग होंगे उन पर भी एक्शन लिया जा सकता है। लेकिन आपका सबसे बड़ा सवाल होगा कि Japan ऐसा कर क्यों रहा है, वो भी भारत जैसे दोस्त के खिलाफ। तो इसका सबसे बड़ा कारण है अमेरिका से उसकी दोस्ती। दरअसल अमेरिका के कहने पर ही Japan ने रूस के खिलाफ कई कठोर प्रतिबंध लगाए हैं और इसी के तहत अगर कोई भी देश या उस देश की कंपनियां इन प्रतिबंधों को तोड़कर रूस की या रूस की कंपनियों के साथ व्यापार करती हैं तो उन पर Japan एक्शन लेता है। लेकिन अभी तक Japan भारतीय कंपनियों के खिलाफ ऐसा कोई बड़ा एक्शन नहीं ले रहा था, लेकिन अब उसने भारतीय कंपनियों को भी टारगेट करना शुरू कर दिया है। इसी के तहत भारत की कुछ कंपनियों को अब निशाना बनाया जाएगा, उन पर एक्शन लेगा Japan. इसके पीछे Japan ने तर्क ये दिया है कि हमारे पास पर्याप्त सबूत हैं कि भारत की इन कंपनियों ने जापानी प्रतिबंधों को तोड़ा है और रूस के साथ व्यापार किया है अनाधिकृत तरीके से, इसीलिए जापानी सरकार का इनके खिलाफ एक्शन लेना जरूरी है। और देखिए, यही है जियोपॉलिटिक्स की क्रूर सच्चाई। आप चाहे किसी देश को दोस्त मानते हो, भाई मानते हो, फ्रेंड मानते हो कि फलाने देश ने अब से 50 साल पहले हमारा वो साथ दिया था, ये साथ दिया था, ये अब कोई मायने नहीं रखता। हर देश अपने हित देखता है और इस कैटेगरी में सभी देश हैं। भारत भी यही करता है, रूस भी, अमेरिका भी, Japan भी। इसीलिए अगर आप किसी देश को अपना फ्रेंड या अपने देश का दोस्त मानते हैं तो भूल जाइए, सभी अपने हितों के लिए काम कर रहे हैं, इंक्लूडिंग रशिया। रशिया की बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है भारत में। आपको बता दूं कि पिछले 10 सालों में रशिया ने भारत के खिलाफ अमेरिका से भी ज़्यादा कदम उठाए हैं, चाहे वो चीन या फिर पाकिस्तान के साथ डील ही क्यों ना हो। इसमें रूस की भी इतनी गलती नहीं है, क्योंकि बदलती हुई जियोपॉलिटिक्स के कारण उसे ऐसा करना पड़ा है। जैसे जैसे भारत अमेरिका के करीब गया है, रूस की क्लोजनेस भी चीन पाकिस्तान के साथ बढ़ी है। ये जियोपॉलिटिक्स की सच्चाई है और आप अब इसे समझ गए होंगे।